ये तस्वीरे पश्यम मंगाल के हावडा की है, जहां दो समुदाय के लोगों ने जम कर बवाल मचाया, वो भी सिर्फ एक तस्वीर को लेकर, जो दुर्गा पंडाल में सद्भावना का संदेश देने के लिए लगाई गई थी। की पोटो लगाई गई थी। एतराज होने पर व्यापार मंडल ने माफी मांगी और तस्वीरों को पंडाल से हटा दिया। लेकिन मुस्लिम समुदाय की नाराजगी दूर नहीं हुई और सैंकडू की भीड थाने का घेराव करने पहुंच गई जिस पर पुलिस ने शुकायत पर हमला बोल दिया। कई प्रतिमा को मिट्टी में मिला दिया गे। और तोह अर्भीड ने पूरे इलाके में जम कर बवाल मचाया। हालात ऐसे हो गए कि इलाके की हंदूओं में डर फैल गए। कि कुछ बिशे संप्रदायक लोग यहां पर दोकंदार को पाबलिक को दोड कर रहा था और दोकंदारा को खुमकी दे रहा था था थाने के शामने में शभी जगा में वो लोग टायल में आग लगा दिया। हमला सिर्फ हिंदूओं पर नहीं हुआ बलकि पुलिस की गाड़ियों में भी तोड़ पोड़ की गए और थाने पर भी पत्राव किया था। पुलिस की तरफ आकरमन की अभी फिलाल हमलों का एकी पक्षे अरेस्ट है बड़ उसमें हम लोग देख रहे हैं जहां जाब भी कोई भी गंड़कुल करे का हम लोग उसमें देखे हैं। जब बबाल लगातार बढ़ता रहा तो प्रशासर ने पुलिस पोर्स और आरेएफ की तैनाधी की तैनाधी की। कई इलाकों में बी एसे की धारा 163 भी लगा दी की। बंगाल के अलाबा कुछ ऐसी ही तस्वीर बिहार के बेगू सराय में भी देखने को में। जहां रविवार को मूर्ती विसर्जन करने जा रहे श्रफधालूं पर कुछ लोगों ने हमला भोल दिया। लोग जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लगा। मौके पर अभी भी तनाव की स्थिदी बनी हुई। जान बचाने के लिए लोग जा रहे थे उसी दवरान किसी बात को लेकर आपस में धिरंथ हो गया और देखते ही देखते जम कर हंगामा सुरू हो गया। जीनिर्स